Hello students, welcome to our educational channel Alpha Science Academy. तो कैसे हैं आप सब लोग? खैरियत से हैं, खुशबाश हैं? तो शुरू करते हैं सबसे पहले और सबसे बुनियादी सवाल से, और वो है what is science? Science क्या होती है? इसका जवाब पहले भी मैं कई वीडियोस में दे चुका हूँ, एक बार फिर से मैं उसको रिव्यू करना चाहता हूँ। और science जो है ये एक लैटिन वर्ड साइंशिया में से लिया गया है, जिसका मतलब नॉलेज होता है। लैटिन जो है ये भी हमारी लैंग्वेजेस उर्दू, पंजाबी, हिंदी, इंग्लिश की तरह की एक लैंग्वेज है, जिसका एक वर्ड साइंशिया होता है, और साइंशिया को जब हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं तो science बनता है, और जब उसका हम मीनिंग देखते हैं तो है नॉलेज। Science की डेफिनेशन के तरफ चलते हैं। Science की डेफिनेशन समझने के लिए यूँ देख लें कि science एक कमरे की मानिंद है और उस कमरे की दो खिड़कियाँ हैं। एक खिड़की का नाम है ऑब्जर्वेशन, जबकि दूसरी का नाम है एक्सपेरिमेंटेशंस। तो वो तमाम वो चीज़ें जो मैं और आप सीखते हैं ऑब्जर्वेशंस और एक्सपेरिमेंटेशंस के ज़रिए, उन तमाम चीज़ों को, उन तमाम बातों को, उन तमाम कॉन्सेप्ट्स को हम science कहते हैं। The knowledge gained through observations and experimentations is known as science. तो फिर science सोचने का नाम है, देखने का नाम है, तो देख करके, तजुर्बा करके हासिल होने वाली चीज़ का नाम है। ठीक है, तो science एक सौ साल पुरानी, दो सौ साल पुरानी किताब का नाम नहीं है, जबकि science उस पहले इंसान के इस दुनिया में कदम रखने से ही शुरू हो गई, जब इंसान ने सोचना शुरू किया नेचर के बारे में, इसके स्ट्रक्चर के बारे में, इसके बिहेवियर के बारे में, इसमें मौजूद चीज़ें, सूरज, चांद, सितारे, दरख्त, पहाड़, नदी, नाले, पौधे, जानवर, इंसान, इन सब के बारे में जब इंसानों ने सोचा, ऑब्जर्व किया, एक्सपेरिमेंट किया, जो कुछ भी उसके हाथ लगा, जो भी बातें उसने सीखी, उन तमाम चीज़ों को हम science कहते हैं। आगे चलते हैं, डिवीजन ऑफ science. उससे पहले कि मैं डिवीजन की तरफ चलूँ, मैं आपको बताता चलूँ कि, कि science का जो इल्म है वो सारा नेचर के बारे में है। That's why science के जो नॉलेज को हम नेचुरल फिलोसफी भी कहते हैं। और नेचुरल फिलोसफी का मतलब होता है an organised study of this nature. इस नेचर को एक तरतीब से पढ़ना कि कौन सी चीज़ कहाँ है, क्यों है, कैसे है, किस तरह है, इस सारी चीज़ों के सवालों के जवाब ढूंढने को हम नेचुरल फिलोसफी कहते हैं। Science का जो इल्म है, नेचुरल फिलोसफी जो है, इसको हम दो मेजर ग्रुप्स में डिवाइड किया शुरू में, आज से 200-300 इयर्स अगो, जब हमने देखा कि इस जो science का इल्म है वो बहुत ज़्यादा फैलता चला जा रहा है और अब इसकी जो तकसीम है, इसकी जो डिवीज़न है वो बहुत ज़रूरी है। तो फिर science को दो मेजर ग्रुप्स में डिवाइड किया गया। एक का नाम रखा बायोलॉजिकल साइंसेज, जबकि दूसरे का नाम रखा फिज़िकल साइंसेज। अब ये बायोलॉजिकल साइंसेज क्या हैं और फिज़िकल साइंसेज क्या हैं, इनके ऊपर बारी बारी बात कर लेते हैं। तो पहले बात कर लेते हैं बायोलॉजिकल साइंसेज। बायोलॉजिकल साइंसेज ऐसी साइंसेज को कहते हैं जिसमें हम लिविंग थिंग्स के बारे में पढ़ते हैं। लिविंग थिंग्स कौन कौन सी हैं, अपने इर्द गिर्द ज़रा नज़र दौड़ा के देख लें।
पौधे हैं, जानवर हैं, चरिंद हैं, परिंद हैं, इंसान हैं और तमाम वो तमाम इंसेक्ट्स हैं, तमाम वो चीज़ें हैं जिसमें लाइफ है, जिसमें ज़िंदगी है, उन तमाम चीज़ों के बारे में जितना भी इल्म है उसको हम बायोलॉजिकल साइंसेस कहते हैं। और इसमें जो बड़ा सब्जेक्ट है, मेजर सब्जेक्ट जो है, जो बायोलॉजिकल साइंसेस को डील करता है, वो है बायोलॉजी। और बायोलॉजी का मतलब आप जानते हैं the study of life and living organisms. अब ये जो बायोलॉजी है इसके फर्दर दो बच्चे हैं, दो इसके किड्स हैं और एक का नाम है बॉटनी जबकि दूसरे का नाम है ज़ुआलॉजी। जी हाँ, तो बॉटनी और ज़ुआलॉजी क्या है इसके ऊपर फर्दर बात कर लेते हैं। बॉटनी की अगर हम स्पेसिफिकली बात करते हैं तो बॉटनी का मतलब है द स्टडी ऑफ प्लांट्स, पौधों के बारे में पढ़ने को बॉटनी कहा जाता है। जबकि ज़ुआलॉजी, ये जो ज़ुआलॉजी है इसके जो फर्स्ट थ्री लेटर्स हैं जेड डबल ओ, जू, इसमें से जू इसमें से लिया गया है ज़ुआलॉजी में से, और इसका मतलब होता है द स्टडी ऑफ एनिमल्स। जो जू होता है उसमें कोशिश की जाती है कि मैक्सिमम जितने पॉसिबल हो सके जानवर रखे जा सकें और वो तमाम वो जानवर रखे जा सकें जो एक नेचुरल हैबिटेट में से निकाल करके उनको हम एक आर्टिफिशियल जगह पे, एक जंगल में या एक ज़ू टाइप जगह पे हम रख सकें और वो ज़िंदा भी रहें। उन तम उन जानवरों को ज़ू में नहीं रखा जाता जो मर जाते हैं या जो ज़ू की जो लाइफ है उसको पसंद नहीं करते। फॉर एग्ज़ाम्पल वॉल्फ, ज़रा जब आप ज़ू जाएं तो चेक कीजिएगा कि क्या वहाँ वुल्फ होता है या नहीं, और चेक करके फिर मुझे आपने बताना है कि अगर होता है तो क्या वो ज़िंदा रह पाता है और अगर नहीं होता तो उसकी क्या वजह है, ये आपने मुझे बताना है। इसी तरह फिज़िकल साइंसेस की बात करते हैं। फिज़िकल साइंसेस में हम नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में पढ़ते हैं। तमाम हमारे इर्द गिर्द नज़र आने वाली तमाम बेजान चीज़ें जो हैं, जितनी भी जिसमें लाइफ नहीं है, जो पैदा नहीं होती, जो मरती नहीं है, उन तमाम चीज़ों को हम स्टडी करते हैं फ़िज़िकल साइंसेस में। और फ़िज़िकल साइंसेस को हम फंडामेंटल साइंसेस भी कहते हैं। और इसमें जो मेजर जो सब्जेक्ट्स हैं, जो बड़े बड़े सब्जेक्ट्स जो फिज़िकल साइंसेस जिनको डील करती है, वो हैं physics, chemistry, mathematics, astronomy, geography वगैरह वगैरह, और भी कई हैं। तो बात करते हैं फ़िज़िक्स की। फ़िज़िक्स को सबसे ज़्यादा या सबसे बड़ा फंडामेंटल सब्जेक्ट कंसिडर किया जाता है और उसकी वजह यह है कि physics deals with this universe, खूबसूरत सी कायनात को पढ़ने वाला, डील करने वाला सब्जेक्ट जो है उसका नाम है फिज़िक्स। और केमिस्ट्री में हम केमिकल्स के बारे में पढ़ते हैं, जबकि मैथ्स, जी हाँ math, mother of all sciences, इसमें हम नंबर्स के बारे में पढ़ते हैं, उनके रिजल्ट्स, कैलकुलेशन, डिफरेंट और अरिथमेटिक ऑपरेशंस और ब्ला ब्ला। और ज्योग्राफी जो है that is, उसमें हम स्ट्रक्चर और जो ज़मीन के मुतल्लिक कहाँ पहाड़ हैं, कहाँ नदी नाले हैं, कहाँ दरिया हैं, कहाँ कितना पानी है, कितनी खुश्की है, इस सारी चीज़ों को हम ज्योग्राफी में पढ़ते हैं। और ये सारी चीज़ें जो हैं वो फिज़िकल साइंसेस कहलाती हैं।
That's it. Thank you very much for watching. मैं हूं मोहम्मद आफ्ताब अहमद और आप देख रहे थे हमारा educational channel Alpha Science Academy. मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Good bye.